बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने तमाम भाइयों को YouTube channel Jamal da Kamal Autos में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, जो आज का हमारा मकसद है वीडियो बनाने का वो ये है कि हम नई गाड़ी जब लेते हैं उसकी कौन कौन सी चीज़ें चेक करनी चाहिए। तो ये चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ।
तो सबसे पहले हम जो है चौदह नंबर की गोटी उठा के इसके जितने भी चौदह नंबर के नट हैं उन सबको टाइट करेंगे अच्छे तरीके से। सबसे पहले इसके जो ऊपर दो शाख वाले बोल्ट होते हैं उनको टाइट करेंगे अच्छे तरीके से। दोस्तों, जो भी नट टाइट करें उसको पूरी पूरी गोटी लगाएं ताकि वो स्लिप ना हो। तो जल्दी जल्दी से हम ये टाइट कर लेते हैं। जो अगले शाखों वाले दो जो चौदह के बोल्ट हैं वो टाइट करके उसके बाद जो है हम इसके जितने भी नट हैं चौदह के वो चेक करेंगे। ये पिछली शाख के भी चौदह नंबर के नट होते हैं, इनको भी टाइट करेंगे। दोस्तों, कुछ नट टाइट हैं, कुछ ढीले हैं, क्योंकि ये नई गाड़ी है, चल भी है सौ किलोमीटर, तो इसके लाजमी बात है नट बोल्ट ढीले हो जाते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि ये सीडी है इसलिए इसके नहीं होते, नहीं इसके भी होते हैं ढीले, लेकिन इसके कम ढीले होते हैं। चाइना की गाड़ी के ज़्यादा ढीले होते हैं। जो चाइना की मोटरसाइकिल होती है उसके तो बहुत ज़्यादा ही ढीले होते हैं। इसी वजह से अगर ये चीज़ मेंटेन रहे शुरू से तो उससे ये होगा कि आपकी गाड़ी की लाइफ जो है वो बढ़ जाएगी। तो इंजन के एक्सल जो हैं वो आपने ज़रूरी चेक करवानी है, क्योंकि हम जब गाड़ी को भगाते हैं साठ सत्तर की स्पीड में वो शोर ज़्यादा करती है और भागती मतलब भागती कम है या शोर बहुत ज़्यादा करती है। ऐसे लगता है जैसे ये पाँचवा गियर मांगती है या इतना वाइब्रेट करती है कि ऐसा लगता है कोई चीज़ खुल गई है। तो ये यही वजह होती है कि इसके जो बोल्ट होते हैं वो सारे एक्सल वगैरह जो होते हैं वो ढीले होते हैं, उनको टाइट करवाना चाहिए अच्छे तरीके से। साथ किक को भी चेक कर लें और सेंटर का जो एक्सल का जो नट है वो भी आप सतारह नंबर की गोटी लेके वो भी आप टाइट कर लें। और इसके बाद जो आप माड़ी गार्ड देख रही हैं, आप इसके भी नट चेक कर लें। ये भी बाज़ औक़ात ढीले होते हैं और ये भी आवाज़ें शुरू कर देते हैं करना। आगे ज़रूरी बात जो सलेंसर का साउंड होता है, इससे ये कि साउंड हल्का फुल्का ख़राब हो जाता है, समझ नहीं लगती कि क्या हो गया मेरी गाड़ी को, साउंड सही नहीं आ रहा। उसकी वजह यही होती है कि नट ढीले होते हैं और साउंड ख़राब होता है। इसके नट बहुत ज़्यादा ढीले थे। पहले जब गाड़ियाँ आती थी तो बहुत ज़्यादा नट टाइट होते थे, टाइट करवाने की ज़रूरत नहीं होती। अब जो आ रही हैं गाड़ी तो उनके नट बहुत ढीले होते हैं। तो मेन बात ये जो हेड उनके जो नट हैं चार, इनको लाजमी टाइट कराया करें, क्योंकि हमारी गाड़ी का जो जैन होते हैं वो यहीं से सेम करते हैं हल्के हल्के। वैसे सीडी के तो नहीं करते, बहुत कम करते हैं, लेकिन चाइना की जो मोटरसाइकिल वो वो बहुत ज़्यादा करती है सेम। तो इसके बाद जो हम इसका हैंडल का जो बड़ा नट है वो भी चेक करेंगे, और उससे पहले ये दस नंबर वाले जो बोल्ट हैं हैंडल के ये भी टाइट करेंगे।
ताकि कोई भी नट ढीला ना रह जाए। इससे हमारी गाड़ी का नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, एक बड़े हादसे भी बच सकते हैं हम। बड़ा हादसा ये होता है कि जब मैं आगे चल के आपको डिटेल से समझाता हूँ। तो इसके बाद जो है हम इसके और भी नट चेक करेंगे, पीछे वाले माड़ी गार्ड वगैरह के, और जो भी इसमें जितने भी नट हैं ऊपर नीचे से जो ढीले होते हैं मेन, जिसकी ज़्यादा शिकायत आती है कि ये ज़्यादा ढीले होते हैं। तो ये टेकी वाले नट चेक कर लेने हैं आपने बारह नंबर की चाबी लेके। और जो मेन ज़रूरी नट इसके गिरते हैं ना, ये देख रहे हैं हमारी गार्ड का नट, ये वाला नट ज़्यादा गिरता है, इसको आपने अच्छे तरीके से टाइट करवाना है। ये नट आपने पहले जब गाड़ी लेनी है तो सौ किलोमीटर चला के उसके बाद आपने सारे नट बोल्ट टाइट करवानी है इसके। फिर आपने जैसे ही ट्यूनिंग करवानी है तो उसमें ये लाजमी टाइट करवाया करें, इससे ये होता है कि आपकी गाड़ी फिट रहती है। ये तो हो गया ओके दोस्तों। इसमें ये प्ले जेन्युइन होती है माडी गार्ड में। और ये प्ले जेन्युइन क्यों होती है, इसके इशारे की रबड़ अक्सर टूट जाती है, इसी वजह से ये प्ले होती है ताकि कोई भी चीज़ साथ टकराए वो माडी गार्ड हल्का सा टेढ़ा हो जाए और इशारे की जो रबड़ होती है ना वो ना टूटे। तो इसके जो दुम रबड़ वाले नट हैं, दुमची वो पेच, वो भी आपने चेक कर लेने हैं अच्छे तरीके से, क्योंकि ज़्यादातर ये भी पेच गिर जाते हैं। हमारा तो डेली का काम है, हमारे पास तो ऐसे केस आते रहते हैं जो हम ये छोटे मोटे जो है। मैं ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि हमारे जो गाड़ी के नए नट बोल्ट होते हैं जेन्युइन, वैसे बाद में तो नहीं मिलते लेकिन अच्छे मिलते हैं, उस तरह के नहीं मिलते। तो मैं इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि हमारे जितने भी नट हैं सारे जेन्युइन रहें और सेफ़ रहें। तो हमने सारे नट चेक कर लिए हैं। अब जो है इसका चैन कवर का बोल्ट भी चेक कर लेना है। और इसके नीचे जो होते हैं फुट बार के जो नट, अक्सर ये ढीले होके ये खुल के गिर जाते हैं। फिर हम ये नए लगवाते हैं, फिर वो चूड़ियाँ ख़राब कर देते हैं, फिर वो ख़राब का काम, ये फिर लंबा काम हो जाता है। ये छोटी मोटी जो गलतियाँ होती हैं ना, ये हम कर जाते हैं, इस वजह से आगे जाके बड़ा नुकसान हो जाता है। और इसके बाद जो ये सलेंसर वाले नट हैं, ये आपने लाजमी टाइट करवाने हैं, क्योंकि ये अक्सर ढीले होते हैं, फिर उससे सलेंसर वाइब्रेट करता है, फिर आवाज़ ज़्यादा करती है गाड़ी। तो जब ये आप सारे नट बोल्ट इसके टाइट करवाएंगे, वन टू ऑल जितने भी ऊपर से लेके नीचे तक जितने भी नट बोल्ट हैं वो आप सारे टाइट करवाएंगे, इंशाल्लाह आपकी गाड़ी ऐसे चलेगी पानी की कार, और उसमें ज़रा भी आवाज़ नहीं रहेगी। तो सबसे ये ज़रूरी बात है, ये हादसे का बाइस ये लाक बनता है। जब भी इसके लाक के पेच ढीले हो जाएं या खुल जाएं तो हैंडल जाम हो जाता है, फंस जाते हैं ये पेच नीचे। दोस्तों जब भी काम करवाएं या जब भी गाड़ी चलाएं, इस लाक को लाजमी नज़र रखा करें। इस लाक पे ये लाक ढीला तो नहीं है, हम ये ढीला था, हमने इसको टाइट कर दिए। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।